अनवांटेड हेयर से छुटकारा पाने के लिए तरह तरह के उपाय करते हैं। यदि आप भी किसी ऐसी चीज़ की तलाश में हैं जो आपके सारे Facial Hair को निकाल दे, चाहे होठों के ऊपर के बाल हो, चाहे हमारे चेहरे के छोटे-छोटे जो रोए होते हैं उन्हें निकाल दे। कभी भी दोस्तों चेहरे पर वैक्सिंग ना कराएँ, कभी भी थ्रेडिंग ना कराएँ दोस्तों, ये हमारे अनचाहे बालों को और ज़्यादा बढ़ा देती है और ज़्यादा काले-काले बहुत ही हार्ड बाल आते हैं जो हमारी सुंदरता को कम करते हैं। आज आपके लिए एक ऐसा प्राकृतिक घरेलू उपाय लेकर आई हूँ दोस्तों, जो कि आपके अनचाहे बालों को तेजी से हटाएगा, चेहरे पर चमक आएगी। इस रेमेडी का इस्तेमाल आप चेहरे के अलावा अपने अंडर आर्म्स पर भी कर सकते हैं, आसानी से अपने हाथ पैरों को, चेहरे को खूबसूरत बना सकते हैं। तो आज इस रेमेडी में किचन की ही चीज़ों का इस्तेमाल करने वाली हूँ जो आपके बहुत काम आने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं कि इनमें हमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो अनचाहे बालों को हटाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको लेना है यहाँ पर चावल का आटा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा राइस ले लीजिए, उसे ग्राइंडिंग जार में डालकर ग्राइंड करके पीस कर इसका पाउडर बना लें। राइस फ्लोर जो होता है दोस्तों वो हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। राइस फ्लोर में एक ब्यूटी विटामिन होता है, विटामिन बी। साथ ही साथ चावल के आटे के जो बारीक बारीक से कण होते हैं ना दोस्तों, ये हमारे चेहरे से सारे डेड सेल को रिमूव करते हैं और जब हमारे स्किन से डेड सेल हट जाती हैं तो हमारे चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आता है। जब इस पैक को हम रगड़ते हुए निकालेंगे तो ये पैक, ये राइस फ्लोर अपने साथ ही साथ हमारे अनचाहे बालों की जड़ों को कमज़ोर करते हुए उन्हें भी निकाल कर फेंक देगा। ये इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों चावल का आटा। आप चाहें तो बाज़ार वाले चावल के आटे का भी प्रयोग कर सकते हैं या घर पर ही ग्राइंड करके आप इसे ले सकते हैं। दो चम्मच राइस फ्लोर का आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। इसके अलावा राइस फ्लोर हमारे चेहरे से टैनिंग को दूर करता है। नारियल का तेल लिया है, कोकोनट ऑयल एक चम्मच लेना है ताकि आपके स्किन में मॉइस्चर बना रहे, आप इस पैक को आसानी से उतार सकें। एकदम सूखा पैक होगा ना दोस्तों तो उससे क्या होता है, <clears throat> कई बार हमारी स्किन जो होती है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, इसलिए यहाँ पर नारियल का तेल मैंने डाला है, सभी के पास होता है, आप ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने नारियल का तेल डाला है और इस तेल में मिलाना है आपको आधा लेमन जूस। नींबू का रस विटामिन सी से भरपूर होता है, हमारे चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं आने देता, रिंकल्स की परेशानी को दूर करता है और साथ ही साथ जो लेमन जूस होता है एक नेचुरल ब्लीच के जैसा काम करता है। ब्यूटी पार्लर जाकर जो हम लोग केमिकल वाला ब्लीच कराते हैं उसे कई गुना अच्छा होता है नींबू का रस नेचुरल तरीके से ब्लीच करके हमारे रंग को साफ करता है।
नारियल का तेल, आधा नींबू का रस, इसमें मिलाना है आपको दो चम्मच शक्कर, ताकि शक्कर का जो चिपचिपापन है ये हमारे बालों की जड़ों को आसानी से कमज़ोर करके उन्हें निकाल सके शक्कर शक्कर के चिपचिपेपन के कारण। जब इस पैक को हम लगा कर रखते हैं दस मिनट तक दोस्तों, तो सारे बाल जो हैं वो आपस में चिपक जाते हैं और जब हम इसे रगड़ते हुए बालों के उल्टी डायरेक्शन निकालते हैं तो बाल हल्के से रगड़ खाते हैं और रगड़ खाने से थोड़े से खींचते हैं, रगड़ खाते हैं, खींचते हैं और जड़ से टूटकर अलग हो जाते हैं। अच्छे रिजल्ट के लिए एक दिन छोड़कर इस पैक का इस्तेमाल करें और आपके बालों की जड़ें जो कमज़ोर हो गई हैं वे बिल्कुल ही निकल जाएंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच शहद भी डाला है, यदि आपके पास है तो बहुत बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों अनचाहे बालों को हटाने के लिए शहद। नहीं है तो कोई बात नहीं, आप दो बड़ा चम्मच शक्कर डालकर भी काम चला सकते हैं। हमें तो इस पैक को थोड़ा चिपचिपा सा बनाना है ताकि जड़ें, जो बालों की जड़ें आपस में चिपक गई हैं, वे रगड़ खाकर निकल सकें। है तो ज़रूर डालें शहद। शहद हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इस पैक को पूरे चेहरे पर भी लगा सकते हैं या फिर होठों के ऊपर या चिन के आसपास भी लगा सकते हैं, जहाँ भी आपको बाल हैं। बहुत से लोगों को पूरे चेहरे पर भी बाल होते हैं। इस पैक को बनाने के लिए यहाँ पर मैं आज चावल के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। यदि आपके पास राइस फ्लोर नहीं है तो दो चम्मच गेहूं का आटा ले सकते हैं। अगर गेहूं का आटा भी नहीं है तो उसकी जगह दो चम्मच बेसन भी ले सकते हैं। तीनों में से किसी एक चीज़ का इस्तेमाल करना है इस पैक को बनाने के लिए। तो गेहूं का आटा, चावल का आटा या फिर बेसन, ये तीन चीज़ें मैंने आपको बताई दोस्तों। मैं यहाँ पर राइस फ्लोर का ही इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसमें इस कटोरी जिसमें मैंने नारियल तेल डाला है, नींबू का रस डाला है और इस साथ ही साथ एक चम्मच शहद डाला है मैंने। इस मिक्सचर में आपको मिलाना है राइस फ्लोर, चावल का आटा। अच्छे से इसे मिक्स करें। इस पैक को बहुत ज़्यादा पतला ना करें। बहुत ज़्यादा पतला होगा ना दोस्तों तो सूखने में ज़्यादा टाइम लगेगा और फिर आपको लगेगा अरे बहुत टाइम लग गया। इसलिए आप इस पैक को थोड़ा सा गाढ़ा रखें ताकि सारी बाल, बालों की जड़ें हैं खींच कर अलग हो जाएं। कोई हार्मफुल नहीं है दोस्तों, किसी तरह का कोई केमिकल नहीं है। हंड्रेड परसेंट ये जो घरेलू नुस्खा है इसको आप लोग ज़रूर ट्राई करें। सभी एज ग्रुप वाले इसे लगा सकते हैं। तो ये पैक बनकर तैयार, देखिए मेरी बेटी आपको इसे लगाकर दिखा रही है। पूरे चेहरे पर, होठों के ऊपर, जैसे में आप, आपको ऐसा लगता है कि मेरे कान के आसपास बाल हैं, गाल पर बाल हैं, तो पूरे चेहरे पर लगा लें। ये पैक आपकी स्किन में ग्लो लेकर आएगा, रंग को साफ करेगा, डेड सेल को रिमूव करेगा और आपका चेहरा होगा खूबसूरत, गोरा सा चेहरा हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से होठों के ऊपर पूरे चिन्ह पर आप इस पैक को लगा लें। 10 मिनट के बाद नीचे से ऊपर की ओर मसाज करते हुए इस पैक को उतारना है ताकि सारे के सारे अनचाहे बाल जो हैं वो हट जाए जगह से।
और आपका चेहरा होगा खूबसूरत। जो बाल छूट जाते हैं नेक्स्ट डे आप वापस इसे, इस रेमेडी को फिर से लगाएं या एक दिन छोड़कर भी लगा सकते हैं। कम उम्र की जो गर्ल्स हैं वे भी लगाएं, ताकि जो Facial Hair, जो छोटे-छोटे बाल होते हैं दोस्तों, शुरू में तो बहुत ही ज़्यादा नाजुक होते हैं, बहुत आसानी से निकल जाते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है तो बाल थोड़े हार्ड हो जाते हैं, तो निकालने में थोड़ी परेशानी होती है। और ये सबसे सेफ रेमेडी है दोस्तों, जिससे आपकी स्किन लूज़ नहीं होगी, आपके स्किन में कालापन नहीं आएगा, आपकी जो स्किन है दोस्तों वो हेल्दी बनी रहेगी। राइस फ्लोर तो वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होता है हमारे स्किन के लिए। ये देखिए पूरे चेहरे पर भी लगा सकते हैं, चिन पर भी लगाएं। 10 मिनट के बाद हल्के हाथों से मसाज करते हुए इस पैक को निकालना है। कमाल का रिजल्ट मिलेगा दोस्तों, सारे के सारे बाल रिमूव होंगे। ये इतनी पावरफुल रेमेडी है। तो इस तरह से मेरी बेटी ने अपने चेहरे पर लगाया है, देखिए मसाज करते हुए निकाल रही है। और ये रेमेडी का को सभी ट्राई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी न जाइएगा। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, अनचाहे बालों को हटाने का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। साथ ही दोस्तों इस रेमेडी को ट्राई जरूर करें, सप्ताह में 4 बार ट्राई।